हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं chana chaat. ये बनाना बहुत आसान है, बनाने में सिर्फ पाँच मिनट लगता है और सबसे ख़ास बात इसमें ये है कि ये बहुत ही चटपटा बन के तैयार होता है और ऑयल लेस ये chaat जो है खाने में बहुत ही healthy भी है। आप इसे सुबह शाम के नाश्ते में खा सकते हैं नींबू के साथ। तो इस रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है, चलिए फटाफट देख लेते हैं। chana chaat बनाने के लिए हमने एक कप चना रात में ही भिगो दिया था। आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से फूल गया है। चना को पहले वॉश कर लिया था पानी से, फिर इसे भिगो दिया था। अब जो ये पानी है इसको भी हम ड्रेन आउट कर देंगे। चना हमारा बहुत अच्छे से फूल चुका है और इसे दो पानी से और अच्छे से धुल के कुकर में हम ये सारा चना डाल देंगे। और फ्रेंड्स, इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ मैंने एक चम्मच सरसों का तेल ऐड कर दिया है और अब इसमें डालेंगे हम वन फोर्थ कप पानी। इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे। और यहाँ मैंने साबुत जीरा ऐड कर दिया है। अगर जो आप भुना हुआ जीरा पाउडर डालना चाहते हैं तो बाद में डाल सकते हैं। मैंने यहाँ साबुत जीरा ही इसमें डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। अभी मैंने गैस का फ्लेम ऑन नहीं किया है। अब कुकर का जो लीड है वो लगा देंगे। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और कुकर का लीड लगाने के बाद कम से कम तीन सीटी आने तक इसे हम बॉयल कर लेंगे। इससे हमारा मसाला भी पक जाएगा और हमारे चने भी अच्छे से बॉयल हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, तीन सीटी बाद अब कुकर को खोल के देखते हैं। ये देखिए, चने का कलर ही बता रहा है कि ये बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका है। मैं यहाँ एक मैश करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत सॉफ्ट ये बॉयल हो चुका है और इसमें जो हमने पानी डाला था वो भी बिल्कुल परफेक्ट था, क्योंकि चना थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए, उसमें हल्का सा पानी होना चाहिए, नहीं गले को पकड़ता है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे फ्रेंड्स। जो आपको हरी सब्जियां पसंद है, जिसे हम कच्चा खा सकते हैं, वो इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक मीडियम साइज़ के टमाटर को चॉप करके, एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके और बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती डाल दिया है। थोड़ा सा यहाँ नमक डाल देंगे, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाल रखा था। आधा चम्मच यहाँ हम चाट मसाला ऐड कर देंगे और यहाँ अनार का दाना हमने ले लिया, इसे भी डाल देंगे। और दो हरी मिर्च को बारीक काट के डाल दिया था, इसको भी वो करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे नींबू का जूस। इससे इसमें बहुत अच्छा चटपटा फ्लेवर आता है। आप यहाँ चाहें तो काला नमक डाल सकते हैं, मेरे पास काला नमक नहीं था इसलिए मैंने प्लेन नमक ही इसमें डाला है। काला नमक डालने से इसमें टेस्ट और अच्छा आता है। तो इस तरीके से हमारा chaat जो है, ये chana chaat बहुत झटपट बन के तैयार हो जाता है।
दो से तीन मिनट भी नहीं लगता है तो अब इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ऊपर से आप चाहें तो इसमें भुजिया भी डाल सकते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो थोड़ा सा ऊपर से बारीक कटी हुई प्याज और थोड़ा सा अनार का दाना और इसके ऊपर अब हम डाल देंगे भुजिया। इससे इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फ्रेंड्स, ये जो हमारा chaat है हरी धनिया की गार्निश के बाद खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे हरी मिर्च के साथ इंजॉय कर सकते हैं, नींबू के साथ इंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत ही चटपटा और साथ साथ healthy भी है। तो आप इसे सुबह शाम के नाश्ते में खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और पसंद आई हो ये रेसिपी तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर शेयर करिएगा ताकि इस healthy और चटपटी रेसिपी का वो भी फ़ायदा उठा सके। और फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तो मिलते हैं ऐसे लेटेस्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री हरि।